हेलो, इस वीडियो में आज हम ये सीखेंगे कि डुप्लीकेट वैल्यू को रिमूव कैसे किया जाता है। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे डेटा टैब पे जाएंगे। डेटा टैब पे जाने के बाद यहाँ पे रिमूव डुप्लीकेट कमांड है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने से जो भी यहाँ पे डुप्लीकेट वैल्यू लिखी होंगी वो यहाँ से हट जाएगी। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे ये हमारे पास डेटा है जिसमें ये serial number, name, row number, total marks ये यहाँ पे लिखे हुए हैं और ये नीचे ये वैल्यूज़ है। अब हम ये देखेंगे कि यहाँ पे डुप्लीकेट वैल्यू कौन-कौन सी है। तो इसके बाद हम यहाँ पे ये जितना भी डेटा है इसको सेलेक्ट करेंगे। ये डेटा सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे होम टैब पे जाएंगे। होम टैब पे जाने के बाद यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हाईलाइट सेल रूल्स यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये आगे यहाँ पे लिस्ट ओपन हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे डुप्लीकेट वैल्यू यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे जो डुप्लीकेट वैल्यूज़ हैं यहाँ पे हाईलाइट होके आ गई। तो ये यहाँ पे सेलेक्ट है डुप्लीकेट, तो ये डुप्लीकेट वैल्यू यहाँ पे हाईलाइट हुई है। अगर हम ये कलर चेंज करना चाहते हैं तो वैल्यूज़ विद यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये यहाँ पे कलर दिए गए हैं। सपोज करो हमें ये कलर चाहिए, green fill with dark green text, यहाँ पे क्लिक किया। ये देखो ये कलर यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये जो डुप्लीकेट वैल्यू है ये यहाँ पे हाईलाइट होके आ गई। ये देखो अमित लिखा हुआ है, अमित रो नंबर ये 11 और ये टोटल मार्क्स यहाँ पे 340 है। तो ये हाईलाइट होके आया हुआ है। इसके बाद और डुप्लीकेट वैल्यू कौन सी है, ये देखो अमित, ये जो नेम है, नेम यहाँ पे फिर से रिपीट हो गया अमित। इसके बाद ये अमित है, ये भी ये डुप्लीकेट वैल्यू है। इसके बाद डुप्लीकेट वैल्यू जो है वो राहुल है, यहाँ पे नेम दिए गए हैं, ये रो नंबर है और ये मार्क्स है। तो ये देखो राहुल नीचे यहाँ पे दिए गया है, तो यहाँ पे रो नंबर सेम है और यहाँ पे मार्क्स भी सेम है, तो ये यहाँ पे हाईलाइट हो गया है। इसके बाद ये यहाँ पे 340 है, ये भी यहाँ पे हाईलाइट हुआ है क्योंकि 340 यहाँ भी लिखा हुआ है ऊपर और 340 यहाँ भी लिखा हुआ है और 340 यहाँ भी लिखा हुआ है, तो ये डुप्लीकेट वैल्यू है, इसीलिए यहाँ पे ये हाईलाइट होके यहाँ पे आ गया है। इसके बाद हम ये चाहते हैं कि ये जो डुप्लीकेट वैल्यू है ये यहाँ से हट जाए, तो पहले हम ये नेम की डुप्लीकेट वैल्यू इसको हटा के देखेंगे। उसके बाद रो नंबर यहाँ पे डुप्लीकेट लिखे हुए हैं उसको हटाएंगे। उसके बाद टोटल मार्क्स में जो डुप्लीकेट वैल्यू लिखी हुई है उसको हटाएंगे, या हम रिमूव डुप्लीकेट कमांड सारे टेबल में भी अप्लाई कर सकते हैं। ये जितना भी डेटा है इसको सिलेक्ट करेंगे। ये देखो ये सारा डेटा यहाँ पे सिलेक्ट किया।
सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे डेटा टैब पे जाएंगे, ये डेटा टैब है, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद RemoveDuplicates, इस कमांड पे क्लिक करने के बाद ये RemoveDuplicates ये डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे ये देखो कॉलम्स, तो जितने भी हमारे पास ये कॉलम हो गए, जैसे ये देखो serial number, name, row number, total marks, तो यहाँ पे जो भी हमारे पास कॉलम होंगे ये सभी कॉलम यहाँ पे आ जाएंगे। तो ये जितने भी यहाँ पे कॉलम है, अब एक एक कॉलम में हम डुप्लीकेट वैल्यू को हटाएंगे। जैसे यहाँ पे नेम है, नेम में जो डुप्लीकेट यहाँ पे नेम है उनको यहाँ पे हटाएंगे। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, नेम को चेक रहने देंगे और बाकी को यहाँ पे अनचेक कर देंगे। ये देखो इसको भी, इसको भी और इसको भी, ये नेम यहाँ पे चेक है, तो यहाँ पे हमने इसको चेक किया। चेक करने के बाद अब क्या होगा, ये जो नेम में डुप्लीकेट यहाँ पे नेम लिखे हुआ है वो यहाँ से हट जाएंगे। ये देखो राहुल यहाँ पे दो बार लिखा हुआ है, अमित यहाँ पे तीन बार लिखा हुआ है, तो यहाँ पे ये अमित एक ही रह जाएगा, यहाँ पे राहुल ये भी एक ही रह जाएगा और बाकी यहाँ से हट जाएंगे। ये देखो यहाँ पे नेम पे चेक किया, इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये डायलॉग बॉक्स हमारे पास आ जाएगा। इसमें दिया गया है three duplicate values found and removed, तीन जो डुप्लीकेट वैल्यू है यहाँ पे फाउंड की गई है और उनको हटा दिया गया है। तो हमारे पास यहाँ पे सेवन यूनिक वैल्यू रह गई। इसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो सेवन वैल्यूज़ है, ये one two three four five six seven, ये सेवन वैल्यूज़ है। ये देखो यहाँ पे अमित पहले यहाँ पे तीन बार लिखा था नेम में, अब यहाँ पे एक बार ही रह गया है। राहुल यहाँ पे दो बार लिखा था और यहाँ पे एक ही राहुल यहाँ पे रह गया है। तो इस तरह से हम कॉलम वाइज डुप्लीकेट वैल्यू को भी हटा सकते हैं। अब हम इसको अंडू करेंगे। ये देखो अंडू करने के लिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल जेड की प्रेस करेंगे। कंट्रोल जेड प्रेस करने पे ये सारा डेटा यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद हम यहाँ पे रो नंबर, ये देखो रो नंबर में डुप्लीकेट वैल्यू जो है उनको अलग करेंगे। तो इसको करके देखते हैं। तो इसको करने के लिए हम इसको सिलेक्ट करेंगे डेटा को, ये डेटा सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद डेटा टैब पे जाएंगे, रिमूव डुप्लीकेट यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद अब हम इसको रो नंबर को यहाँ पे चेक करेंगे, बाकी को यहाँ पे अनचेक कर देंगे। ये देखो सभी को अनचेक किया, को ओके पे क्लिक। इसके बाद ये डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे दिया गया है कि two duplicate values found and removed, two duplicate value यहाँ पे फाउंड की गई है और उसको हटा दिया गया है। इसके बाद ओके पे क्लिक किया और यहाँ पे ये देखो डुप्लीकेट वैल्यू इलेवन जो था यहाँ पे दो बार लिखा था, ये यहाँ से हट गया, एक ही बार रह गया है।
इसके बाद ये देखो ट्वेल्व यहाँ पे दो बार लिखा था, यहाँ पे एक बार ही रह गया। तो इस तरह से हम डुप्लीकेट वैल्यू को हटा सकते हैं। इसके बाद फिर से हम यहाँ पे अंडू करेंगे, सारा डेटा यहाँ पे आ जाएगा। कीबोर्ड से कंट्रोल जेड प्रेस किया, प्रेस करने के बाद ये सारा डेटा यहाँ पे आ गया। अब हम यहाँ पे टोटल मार्क्स, यहाँ पे ये जो डुप्लीकेट वैल्यू है ये देखो हाईलाइट हुई है 340, 310, ये 310 दोबारा आया हुआ है, 340 फिर से आया हुआ है और 340 यहाँ पे फिर से आया हुआ है। अब हम टोटल मार्क्स इनमें जो डुप्लीकेट वैल्यू है इनको हटाएंगे। इसके बाद हम यहाँ पे ये डेटा को सिलेक्ट करेंगे। डेटा को सिलेक्ट करने के बाद रिमूव डुप्लीकेट यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद अब टोटल मार्क्स यहाँ से हम डुप्लीकेट वैल्यू को हटाएंगे तो इसको अनचेक करेंगे, बाकी को अनचेक किया। ये देखो row number, name, serial number इसको अनचेक किया, टोटल मार्क्स इसको चेक किया। इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये मैसेज यहाँ पे आ जाएगा, three duplicate value found and removed, seven unique value remain. इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो थ्री फोर्टी यहाँ पे रह गया है और यहाँ पे ये थ्री टेन है। यहाँ पे डुप्लीकेट वैल्यू जो थी वो यहाँ से हट गई है और बाकी यहाँ पे यूनिक वैल्यू यहाँ पे रह गई है। तो इस तरह से हम यहाँ पे डुप्लीकेट वैल्यू को कॉलम वाइज हटा सकते हैं। इसके बाद फिर से इसको अंडू करते हैं। ये कंट्रोल जेड कीबोर्ड से प्रेस किया, ये अंडू किया, सारी वैल्यूज़ यहाँ पे आ जाएंगी। अब हम यहाँ पे सारे टेबल में जो डुप्लीकेट वैल्यू हैं इनको हटाना चाहते हैं। तो ये देखो यहाँ पे सीरियल नंबर है, यहाँ पे ये जो सीरियल नंबर है यहाँ पे कोई भी सेल हाईलाइट नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे कोई भी डुप्लीकेट वैल्यू नहीं है। और यहाँ पे आगे name, row number, total marks, यहाँ पे ये सेल हाईलाइट है, तो यहाँ पे ये डुप्लीकेट वैल्यू है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से टेबल को सिलेक्ट करेंगे। ये देखो यहाँ से सिलेक्ट किया, यहाँ से हम डुप्लीकेट वैल्यू को रिमूव करेंगे। तो इसके लिए RemoveDuplicates यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो तीन यहाँ पे कॉलम हमने सेलेक्ट किए, ये कॉलम्स यहाँ पे आ जाएंगे, name, row number, total marks. इसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे two duplicate values found and removed. हमारे पास यहाँ पे टू डुप्लीकेट वैल्यू यहाँ पे फाउंड हुई है और उनको हटा दिया गया है। एट यूनिक वैल्यू रिमेन, यहाँ पे हमारे पास जो यूनिक वैल्यू है एट यहाँ पे रह गई है। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो ये जो कमांड थी हमने सारे टेबल के लिए अप्लाई की थी कि सारे टेबल में नेम ये भी सेम हो, रो नंबर ये भी सेम हो, टोटल मार्क्स ये भी सेम हो।
जिस जिसके यहाँ पे name, roll number, total marks same है वो यहाँ से हट जाए। बाकी ये देखो अमित यहाँ पे दो बार आया हुआ है, तो इसका मतलब ये है ये डुप्लीकेट वैल्यू है, लेकिन यहाँ पे ये डुप्लीकेट वैल्यू नहीं थी। ये जो रो नंबर है अमित, इसका 11 है और ये इसका यहाँ पे 16 है, ये यहाँ पे डुप्लीकेट वैल्यू नहीं थी। और यहाँ पे टोटल मार्क्स में यहाँ पे 340 ये टोटल मार्क्स है और यहाँ पे 285 ये अमित के टोटल मार्क्स है, तो ये डुप्लीकेट वैल्यू नहीं है, तो इसीलिए ये वैल्यू यहाँ से नहीं हटी। यहाँ पे दो राहुल थे जिनके नेम भी सेम थे, रो नंबर भी सेम था और यहाँ पे टोटल मार्क्स भी सेम था, तो ये यहाँ से हट गया। हटने के बाद यहाँ पे तीन अमित हमने लिखे थे, तो अमित जो हमने लास्ट में लिखा था वो अमित, उसका नेम भी सेम था, रो नंबर भी सेम था और टोटल मार्क्स भी सेम थे, तो वो यहाँ से हट गया है। तो इस तरह से अगर हमारे पास बहुत सा यहाँ पे डेटा दिया गया है और गलती से हमने यहाँ पे डुप्लीकेट वैल्यू लिख दी है, तो रिमूव डुप्लीकेट कमांड्स के ज़रिए उन वैल्यूज़ को हम यहाँ से हटा सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने RemoveDuplicates कमांड के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।